हेलो फ्रेंड्स, आज हम जो bag बनाएंगे वो बहुत ही सुंदर है और उसमें ढेर सारे पॉकेट है। bag बनाने के लिए एक कपड़ा मैंने नीचे रखा है, उसके ऊपर फोम है और सबसे ऊपर मेन फैब्रिक को रखकर मैंने सिलाई कर ली है। इस तरह के दो पीस मैंने बना लिए हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब हम क्विल्टेड पीस की कटिंग करते हैं तो ये थोड़ा सा छोटा बड़ा हो जाता है और हमें फ्रंट और बैक के लिए बिल्कुल एक साइज़ के पीस की ज़रूरत है। तो इसके लिए मैंने एक पेपर कटिंग कर लिया है सेवन बाय सेवन का और इसी के चारों साइड निशान करके हम इसकी कटिंग करेंगे तो दोनों पीस बिल्कुल बराबर होंगे, कहीं से भी ये छोटा बड़ा नहीं होगा। तो इस ट्रिक से आप बिल्कुल एक बराबर पीस की कटिंग कर सकते हैं। तो सेवन बाय सेवन के दो पीस मैंने ले लिए हैं। ऊपर से दो इंच पर निशान करके इसकी हम कटिंग कर लेंगे। सात इंच की मैंने ज़िप ली है, ज़िप को कपड़े के ऊपर रखकर सिलाई लगा लेंगे। जो दूसरा कटा हुआ पीस है उसे भी ज़िप के ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जो सिलाई वाला कपड़ा है उसके किनारे किनारे हमें टॉप स्टिच चला लेनी है। दोनों पीस में इसी तरीके से हम ज़िप लगा लेंगे। रनर भी मैंने डाल लिया है। अब कोई भी एक कपड़ा नीचे रखेंगे, चारों साइड से सिलाई लगा लेंगे तो हमारी पॉकेट बन जाएगी। तो ये दो पॉकेट तो अभी हमारे बन गए हैं, फ्रंट और बैक में एक एक पॉकेट हम लगा लेंगे। अब एक मैंने क्विल्टेड पीस लिया है, इसमें भी मैंने फोम का यूज़ किया है। इसकी लंबाई ग्यारह इंच है, इलेवन इंच, और इसकी चौड़ाई तीन इंच है। तो इसकी हमें एक एक इंच की कटिंग कर लेनी है। तीन इंच चौड़ाई है तो इसे तीन पीस हम निकाल लेंगे। वन बाय इलेवन के वन वन इंच की हम दूरी पर निशान लगाकर कटिंग कर लेंगे। मल्टी पॉकेट bag बनाने का ये बहुत ही आसान तरीका है, बस इसे आप ध्यान से देखिएगा। तीन पीस मैंने निकाल लिए हैं। अब हमें ज़िप चाहिए। ये देखिए इसकी चौड़ाई एक इंच है तीनों पीस की और लंबाई ग्यारह इंच है। ज़िप भी हमें इतनी ही लंबी चाहिए, ग्यारह इंच की हमें ज़िप लेनी है और कपड़ा हमें ग्यारह इंच लंबा लेना है और कपड़े की ऊंचाई हमें जो हमने अभी पॉकेट्स बनाई थी उसी के बराबर रखनी है, सात इंच की। सबसे पहले एक लाइनिंग का पीस हम लेंगे, नीचे रखेंगे, उसके ऊपर हमें ज़िप को रखना है। ज़िप की सीधी साइड और जो स्ट्रिप हमने बनाई है उसकी सीधी साइड आमने सामने रहेगी। सिलाई लगाने के बाद देखिए इस तरह से बन गया है। अब इसके किनारे भी टॉप स्टिच लगा लीजिए। तो ज़िप ज़िप के एक साइड में हमने फोम वाला एक पीस लगा लिया है और एक अस्तर लगा लिया। इसी तरीके से अब दूसरा अस्तर हम लगाएंगे दूसरे पॉकेट के लिए। अस्तर को नीचे रखेंगे, ऊपर से जिप को रखेंगे और इस फोम वाले पीस को हम ऊपर रखकर सिलाई लगा लेंगे। तो ये दूसरी लाइनिंग भी अटैच हो गई है, दो लाइनिंग हमने लगा ली। एक जिप के दो, दोनों साइड हमने एक एक लाइनिंग लगा ली। अब दूसरी जिप लेंगे। दूसरी जिप को हमें जो लास्ट वाला लाइनिंग का पीस है उसके ऊपर जिप को रखकर स्टिच करेंगे। यहाँ पर जो क्विल्टेड पीस है उसे मैं रखना भूल गई थी। तो देखिए मैंने तीन हमारे लाइनिंग के पीस अटैच हो गए, दो जिप लग गई है और ये तीसरा भी अभी मुझे इसके साथ ही सिल देना था। तो अब इसको इस, इस तरह से रखकर सिलाई लगा लेंगे, नहीं तो इसके लाइनिंग के साथ ही इसे स्टिच कर लेते जैसे पहले हमने किया था। तो ये देखिए तीन स्ट्रिप और तीन लाइनिंग हमने लगा ली है। अब एक छोटे से कपड़े की इस तरह से मैंने पट्टी सी बना ली है और इसे यहाँ रखकर स्टिच कर लेंगे। दूसरे साइड भी यहाँ स्टिच रखेंगे, इसमें आप रिंग लगाकर भी आप सिलाई कर सकते हैं। अब इस जिप वाली स्ट्रिप का हमें सेंटर मार्क कर लेना है। दोनों साइड से इस तरह से मिलाकर बीच का सेंटर हम निशान लगा लेंगे या कट लगा लेंगे। ये करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए ऊपर वाला जो पार्ट है उसमें हमने कट लगा लिए। अब दोनों साइड पार्ट को इस तरह से सेंटर का निशान हमें लगा लेना है, पहले लंबाई में फिर चौड़ाई में। कई बार ऐसा होता है कि जब हम bag को साइड स्ट्रिप से अटैच करते हैं तो ये थोड़ा सा कम या ज़्यादा हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। ये देखिए चारों जगह मैंने मार्किंग कर ली। अब एक स्ट्रिप मैंने ली है सत्रह इंच की, सेवनटीन इंच, और इसकी चौड़ाई जिप लगाने के बाद इस स्ट्रिप की जितनी चौड़ाई बनती है लगभग चार इंच, उतनी ही चौड़ाई हमें इस स्ट्रिप की भी रखनी है। देखिए चारों सेंटर को मिलाते हुए हमें सिलना है। अब इसे इस तरह से रखकर सिलाई लगा लेंगे और दूसरी जो साइड है उसे भी हम सिलाई लगा लेंगे। दोनों साइड आधा आधा इंच की हमें सिलाई लेनी है। जब जिप वाली स्ट्रिप और इस प्लेन को जोड़ेंगे तो, तो अट्ठाईस इंच होनी चाहिए। दोनों किनारों पर भी हमने सिलाई लगा ली है पॉकेट के। अब इसका भी हम सेंटर इस तरह से कट लगाकर मार्क कर लेंगे। हमने लंबाई में कर लिया है। अब इन दोनों निशान को मिलाते हुए दोनों साइड का भी हम सेंटर मार्क कर लेंगे।
अब सिलाई करते समय हमें चारों निशानों का ध्यान रखना है तो bag बहुत ही अच्छी तरह से स्टिच हो जाएगा। तो पहला तरीका तो ये है कि सबसे पहले ऊपर वाले यहाँ पर हमें कट को मिलाते हुए सिलना है और एक जगह से स्टार्ट करते हुए पूरे राउंड में सिलाई करके इसे हमें स्टिच कर लेना है। लेकिन कई बार कपड़ा घट बढ़ जाता है तो इससे बचने का सबसे अच्छा तरीका है वो मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ ऊपर की तरफ पहले सिलाई कर लेंगे ऊपर वाले भाग की, और नीचे इसे मिलाते हुए भी सिलाई कर लेंगे। सिलाई करते समय किनारे थोड़ा थोड़ा सा छोड़ दीजिएगा, लगभग एक सेंटीमीटर। अब जो साइड का भाग है, अगर जो भी आपको कम ज़्यादा हो रहा है तो उसको खींच कर हम मिला लेंगे और आसानी से इसकी सिलाई हो जाएगी। तो कपड़ा आपको कहीं से घटेगा या बढ़ेगा नहीं, बिल्कुल बराबर हो जाएगा। थोड़ा सा खींच कर मिला लेंगे क्योंकि इसमें फोम लगा है। तो ये देखिए दोनों साइड से हमने सिलाई कर ली है और नीचे से भी पॉकेट खुली हुई है। तो किसी भी एक ज़िप को खोल कर bag को सीधा कर लेंगे और पॉकेट को अब हमें बंद कर लेना है। इस तरह से स्टिच कर लेंगे। अब इस लाइनिंग को हम अंदर डालेंगे और ये हमारा प्यारा सा bag बनकर तैयार हो गया है। तो इसमें मैंने एक रेडीमेड bag की बेल्ट लगा ली है। आप चाहे तो कपड़े की भी बेल्ट बनाकर लगा सकते हैं, जो मैंने आपको बहुत सारे वीडियो में बताई है। देखिए इसमें ऊपर और नीचे पॉकेट है और बीच में हमने दो पॉकेट और बनाए हैं। मुझे तो ये bag बहुत सुंदर लग रहा है। आपको ये bag कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।